किसी दीपक को जलाकर देव स्थान पर रखकर आना या फिर उन्हें नदी में प्रवाहित कर देना दीपदान कहलाता है। और यदि दीपदान कार्तिक पूर्णिमा के शुभ अवसर पर किया जाए तो फिर तो उससे मिलने वाले पुण्य का कहना ही क्या। कार्तिक पूर्णिमा हमें देवों की उस दीपावली में शामिल होने का अवसर देती है, जिसके प्रकाश से प्राणी के भीतर छिपी तामसिक वृत्तियों का नाश होता है। और इस माह की त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा को पुराणों में अति पुष्करणी माना गया है। स्कंद पुराण के अनुसार जो प्राणी कार्तिक मास में प्रतिदिन स्नान करता है, वो यदि केवल इन तीन तिथियों में सूर्योदय से पूर्व स्नान करे तो भी पूर्ण फल का भागी हो जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन महादेव ने प्रदोष काल में अर्धनारीश्वर के रूप में त्रिपुरासुर का वध किया था। उसी दिन देवताओं ने शिवलोक यानी काशी में आकर दीपावली मनाई। तभी से यह परंपरा काशी में चली आ रही है। माना जाता है कि कार्तिक मास के इस पवित्र दिन काशी में दीपदान करने से पूर्वजों को भी मुक्ति मिलती है। ऐसा कहा गया है, जो व्यक्ति कार्तिक मास में श्री केशव के निकट अखंड दीपदान करता है वह दिव्य कांति से युक्त हो जाता है। जो लोग कार्तिक मास में श्री हरि के मंदिर में दूसरों के रखे हुए दीपों को प्रज्वलित करते हैं, उन्हें नरक नहीं भोगना पड़ता। और ऐसा कहा जाता है कि एक चूहे ने कार्तिक एकादशी में दूसरों के रखे दीप को प्रज्वलित करके अगले जन्म में दुर्लभ मनुष्य जन्म प्राप्त किया था। समुद्र सहित पृथ्वी दान और बछड़ों सहित दूध वाली करोड़ों गायों के दान का फल भगवान विष्णु के मंदिर के ऊपर शिखर दीपदान करने के सोलहवें अंश के बराबर भी नहीं है। शिखर या हरि मंदिर में दीपदान करने से शतकुल का उद्धार होता है। जो व्यक्ति भक्ति सहित कार्तिक मास में केवल मात्र ज्योति दीप्ति विष्णु मंदिर के दर्शन करते हैं, उनके कुल में कोई नारकी नहीं होता, अर्थात कोई नरक में नहीं जाता। कार्तिक मास में दीपदान करने के भी नियम हैं। दीपदान किसी भी नदी में, किसी मंदिर, पीपल, चौराहा, किसी दुर्गम स्थान आदि में करना चाहिए और भगवान विष्णु को ध्यान में रखकर ही किसी स्थान पर दीप जलाना ही दीपदान कहलाता है। दीपदान का आशय अंधकार मिटाकर उजाले के आगमन से है और मंदिर में सबसे अधिक दीपदान किए जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि घर पर आप दीपदान कैसे कर सकते हैं। वैसे तो आपको पवित्र गंगा जी में यानी बहते जल में दीपदान करना चाहिए। यदि किसी कारण से आप बहते जल में दीपदान करने में समर्थ नहीं हैं तो घर पर ही आप माँ गंगा जी का आह्वान करके कैसे दीपदान कर सकते हैं, कितने दीपक आपको जलाने चाहिए, किस तरह की बाती आपको लगानी चाहिए और क्या-क्या सावधानी आपको बरतनी चाहिए। घर पर गंगा दीपदान करने के लिए आप स्नान करने के बाद जिस जगह पर भी आपको दीपदान करना है, चाहे तो आप अपने घर के अंदर जहाँ पर आप चौकी स्थापित किया करते हैं पूजा की, वहाँ पर आप पहले गाय के गोबर से लीप सकते हैं, गंगा जल से शुद्ध कर सकते हैं और उसके बाद आप गेरू से लीप सकते हैं, चौक पूर सकते हैं, स्वास्तिक का चिन्ह बना सकते हैं, या फिर आप अपने घर की छत पर भी आप गंगा दीपदान कर सकते हैं, वहाँ पर ये संपूर्ण पूजा विधि संपन्न कर सकते हैं। तो जैसे भी आपके घर में सुविधा हो उसके अनुसार आप गंगा दीपदान की तैयारी करें। सबसे पहले तो आप एक चौकी की स्थापना कर लें। यदि चौकी नहीं है तो ऐसे में आप डायरेक्ट ज़मीन पर भी चौक पूर कर या गेरू से लीपने के बाद उस पर जो भी थाली या परात होती है उसे रखने के बाद उसमें जल भरकर गंगा दीपदान कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप दीपक और बाती तैयार कर लें, क्योंकि जो गंगा जी में दीपदान किया जाता है उसमें आपको पत्तों का दोना बनाना होता है। दोना यदि नहीं बना पाते हैं तो केवल सीधे पत्ते पर भी आप बाती रखकर उन्हें तैरा सकते हैं, जिसके लिए आप पीपल का या फिर वट वृक्ष का बड़ का पत्ता ले सकते हैं और आम का या फिर अशोक के पत्ते पर भी आप रखकर दीपदान कर सकते हैं। सबसे पहले आप जो चौकी आपने रखी है या जो चौक आपने पूरा हुआ है वहाँ पर एक बड़ी परात में आप पहले गंगा जल मिलाएं, फिर उसमें जल भर कर रखें। अब जैसे गंगा जी का पूजन किया जाता है तो उसी तरह से आपको पूजन करना है। उस जल में आपको थोड़ा गाय का कच्चा दूध और हल्दी डालनी है, काले तिल, अक्षत, पुष्प डालने हैं। गंगा मैया का आह्वान करते हुए गंगा मैया का पूजन करना है। गंगा दीपदान करने के साथ ही इस दिन माँ गंगा को जो आभूषण हैं या जो वस्त्र हैं वो भी समर्पित किए जाते हैं। जैसे बहुत से लोग गंगा मैया को कंगन समर्पित करते हैं, गंगा मैया में ज्वारे बोते हैं, जौ बोते हैं। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो थोड़े से जौ भी आप साथ में गंगा जी में या जो परात में जल भरा है उसमें आप डालें। और वस्त्र, दक्षिणा या फल, मिठाई या जो बायना आप देना चाहते हैं वो भी आप गंगा जी को स्पर्श कराकर यानी जो परात है उसे स्पर्श कराकर एक तरफ रख लीजिएगा, जिसे आप बाद में अपने परिवार में अपनी सासू माँ को या फिर किसी निर्धन व्यक्ति को भेंट स्वरूप दे सकते हैं। गंगा मैया का पूजन करने के बाद अब आप अपने हाथ में थोड़े से अक्षत लेकर दीपदान करने का संकल्प लें कि आज आप घर पर ही गंगा दीपदान कर रहे हैं। हे गंगे मैया, अब तक हमने जो भी पाप किए हैं उन सबको आप क्षमा कीजिएगा और हमारे द्वारा किए जाने वाले इस दीपदान को स्वीकार कीजिएगा। इस प्रकार संकल्प करने के साथ ही आपके हाथ में संकल्पित जल, पुष्प, अक्षत है उसे आप गंगा जल में छोड़ दीजिए। अब आपने जो भी पत्ते या दोने तैयार किए हुए हैं जिसमें आपने बाती रखी हुई है उसे आप जला लीजिए और जलते हुए दीपक को उस जल में आपको रख देना है। जो परात है उसमें आपको रख देना है और जिस तरह से हम पानी को थोड़ा सा हिला करके अपने दियों को तैराते हैं उसी तरह से आपको इन दीपकों को तैराना है। दीपक गंगा जी में रखने से पहले उनका भी विधिवत आपको पूजन करना है। जैसे पत्तों पर यदि आप दीप प्रज्वलित कर रहे हैं, जोत जला रहे हैं, तो आप सभी पत्तों पर तिलक लगाएं, अक्षत पुष्प अर्पित करें, काले तिल डालें और उसके बाद आप दीपक को प्रणाम करें और उसके साथ ही आप बहते हुए जल में या जो परात का जल है उसमें आप इन दियों को छोड़ दीजिए। इस तरह से बड़ी आसान विधि से घर में ही दीपदान किया जाता है। परिवार के जितने भी सदस्य हैं, चाहे तो आप उन सभी के नाम से एक एक दिया आज के दिन गंगा जी में इस तरह से दीपदान करें, नहीं तो कोई भी एक सदस्य भी सभी के हिस्से का दीपदान कर सकता है। दीपदान करने के बाद एक बार फिर से माँ गंगा को प्रणाम करें, सभी दीपकों को प्रणाम करें और उसके बाद आप जब ये दीपक शांत हो जाएं तब आप जो भी जल है उसे अपने घर में, गमले में, क्यारी में, पौधों में डाल सकते हैं। जो भी पत्ते या दोने हैं बाती सहित उनका आपको विसर्जन कर देना होता है। पुष्प, अक्षत, इन सभी का आपको विसर्जन कर देना होता है। माँ गंगा के नाम से जो भी आपने भेंट स्वरूप दक्षिणा या बायने के रूप में फल, मिठाई, वस्त्र आदि रखे हैं, उन्हें आप इस पूरे दिन में किसी भी निर्धन व्यक्ति को, निर्धन महिला को दे सकते हैं या अपने परिवार में सासू माँ को दे सकते हैं। ये काम आप जरूर कीजिएगा। इसके अलावा जो दान आपको बताए गए हैं उस सामग्री का जितना हो सके या जैसी भी आपकी सामर्थ्य, जितनी भी सामग्री का हो सके उतना दान आप जरूर कीजिएगा। गंगा जी में दीपदान इसी तरह से किया जाता है। इसके अलावा यदि आप तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान करना चाहते हो तो ये दीपदान कैसे किया जाता है, कहाँ कहाँ पर किया जाता है, ये जानने के लिए आप हमारे चैनल पर तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान कैसे करना चाहिए ये वाली वीडियो जरूर देखिएगा। कार्तिक मास की पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा कहते हैं, जिसे त्रिपुरारी पूर्णिमा और देव दिवाली के रूप में भी जाना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन देवता गंगा जी में स्नान करने के लिए पृथ्वी पर आते हैं। ऐसे में इस दिन गंगा स्नान का और दीपदान का विशेष महत्व होता है। मान्यता है कि इस दिन दान करने से बहुत पुण्य मिलता है। अगर आप गंगा स्नान करने नहीं जा सकते तो आज के दिन दीपदान करने से पहले नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें, इससे गंगा स्नान के समान ही फल मिलेगा। और इस दिन प्रदोष काल में दीपदान करने से भगवान विष्णु सहित देवी लक्ष्मी जी भी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों पर असीम कृपा प्रदान करती हैं। आप दीपदान करने से पहले आज के दिन दान अवश्य करें और दान करने के लिए भी यदि आप नौ ग्रहों को प्रसन्न करना चाहते हैं तो नौ ग्रहों को नौ तरह का दान करना चाहिए, जिसमें सूर्य के लिए गुड़ और गेहूं का दान करें, चंद्रमा के लिए जल, मिश्री और दूध का दान, मंगल के लिए मसूर की दाल का, बुध के लिए हरी सब्जियों और आंवले का दान करना चाहिए, बृहस्पति के लिए केला, मक्का और चने की दाल का दान करें, शुक्र के लिए घी, मक्खन और सफ़ेद तिल का दान करना चाहिए, शनि के लिए काले तिल और सरसों के तेल का दान करना चाहिए। इसके अलावा राहु केतु के लिए सात तरह के अनाज, काले कंबल और जूते चप्पल का दान करना चाहिए। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी।